एक्शन में है बाबा का बुलडोजर। Umesh Pal murder case में बड़ा एक्शन लगातार जारी। चकेरी इलाके में बुलडोजर कार्रवाई हुई है। आरोपी Khalid Zafar के घर बुलडोजर कार्रवाई हुई। माफिया अतीक अहमद का करीबी है खालिद। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह बुलडोजर Prayagraj के चकिया इलाके में एक्शन में है। Umesh Pal Hatyakand के खिलाफ योगी सरकार का यह एक्शन जारी है। जो करीबी हैं अतीक अहमद के, उन पर यह बुलडोजर कार्रवाई सरकार द्वारा की जा रही है। ये माफिया अतीक का बेहद करीबी खालिद, उसी के घर के बाहर ये बुलडोजर आपको खड़ा हुआ नजर आ रहा होगा। ये अवैध निर्माण भी बताया जा रहा है जिस पर बुलडोजर की कार्रवाई सरकार द्वारा की गई है। Umesh Pal Hatyakand में ये बड़ा एक्शन है। अतीक का बेहद करीबी जिसके घर को तोड़ा गया, ढहाया गया, इसका पूरा नाम Khalid Zafar है और ये जो प्रॉपर्टी है इसकी, ये चकेरी इलाके में बनी हुई है जिस पर बुलडोजर कार्रवाई की गई है। फोर्स की वहां पर तैनाती कर दी गई थी। प्रशासन, प्रशासनिक अधिकारी वहां पहुंचते हैं और उसके बाद ये बुलडोजर कार्रवाई की जाती है। हालांकि योगी सरकार साफ शब्दों में पहले भी चेता चुकी है कि अगर कहीं भी अवैध कब्जा पाया गया, अवैध निर्माण पाया गया तो इसी तरह कार्रवाई होगी। अभिषेक पांडे मुझे और जानकारी देंगे। अभिषेक, तस्वीरें लगातार हम दिखा रहे हैं, बुलडोजर कार्रवाई हो गई है, प्रतिक्रिया क्या कुछ सामने आ रही है इस कार्रवाई के बाद?
देखिए वो आ, सब हम आपको बताएंगे, लेकिन बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बताते हैं कि जो Khalid Zafar है उसके घर से आर्म्स बरामद किए गए हैं, तलवार, धारदार हथियार बरामद किए गए हैं। ये पुलिस में अभी आप देखिए कि पुलिस की जो वैन है उसमें आपको ये आर्म्स नजर आ रहा होगा। बाकायदा जब एक एक घर का सामान खाली किया जा रहा था उसमें ये बड़ी बात निकल के आई है कि कुछ आर्म्स भी बरामद किए गए हैं। आप समझिए कि शस्त्र भी अब एक एक करके निकल रहे हैं, यानी कि अपराध का जो पूरा काला चिट्ठा है वो अब जनता के सामने आ रहा है। ये देखिए पीछे की तरफ जो पुलिस की ये वैन है इसमें तलवारें आपको दिख रही होंगी, टोपी के ठीक बगल में तलवार भी नजर आ रही है। तो कुछ इस तरह की चीजें मिल रही हैं Khalid Zafar के घर से। और जिस वक्त जहां मैं खड़ा हूं ये वो जगह है जहां पर अतीक अहमद रहा करते थे, उनका पुश्तैनी मकान था, उसको ध्वस्त किया गया था और उसके बाद ही जो अतीक है वो Khalid Zafar के मकान में अपने परिवार के साथ, उनका परिवार जो है वो Khalid Zafar के मकान में रहता था।
हम्म।
ये जो अभी आप देख रहे हैं कि भारी फोर्स भी यहाँ पर मौजूद है और कुछ सामान यहाँ पर रखे हुए हैं। ये तमाम जो सामान है ये Khalid Zafar के घर से ही बाहर निकाले जा रहे हैं। भारी संख्या में फोर्स तैनात है, तनाव का यहाँ पे माहौल है, आसपास के लोग भी यहाँ पर जमा हो गए। लेकिन बड़ी बात यह है कि आर्म्स भी मिल रहे हैं। जिस हिसाब से इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया था, अलग अलग शार्प शूटर अलग अलग जगहों पर थे, ठिकाने पे, और पूरी सोची समझी साजिश के तहत इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया था।
हाँ।
उसके बाद से ही जो यूपी पुलिस है वो पूरी तरह से हरकत में आ गई और धरपकड़ की जा रही है।
ठीक है, तस्वीर जो दिखा रहे हैं मेरे सहयोगी अभिषेक, देखिए फर्नीचर बाहर निकाला गया है, लेकिन देखिए असलहे का मिलना, हथियारों का मिलना, तलवारों का मिलना अपने आप में कई बड़े सवाल खड़े करता है। और जो अभिषेक हमें जानकारी दे रहे हैं कि ये घर Khalid Zafar का है, यहां पर अतीक अहमद अपने परिवार के साथ रहा करता था। इतने मात्रा में, इतनी इतनी मात्रा में हथियारों का यहां पर होना अपने आप में बड़े सवाल खड़े करता है। अभिषेक के Khalid Zafar को लेकर क्या जानकारी है? खालिद की कोई प्रतिक्रिया आई है इस एक्शन के बाद?
देखिए, Khalid Zafar बेहद करीबी बताया जा रहा है। आप सोचिए कि अगर किसी व्यक्ति का, किसी माफिया का पुश्तैनी मकान ढहाया जाएगा और वो शरण लेने किसी के व्यक्ति के पास जाएगा तो निश्चित रूप से वो बेहद करीबी व्यक्ति होगा और बिजनेस पार्टनर है बाकायदा। खालिद बिल्डर है, बड़ा बिल्डर है और जो तमाम फाइनेंशियल सपोर्ट, फंडिंग वो तमाम अतीक गैंग को और अतीक अहमद को ये किया करता था। ये करीब बीसों सालों से इन लोगों का एक दूसरे से जानना है, जान पहचान है। और जब घर खाली कराया गया अतीक अहमद का पुश्तैनी मकान यहाँ तोड़ा गया, बुलडोजर की कार्रवाई की गई।
अभिषेक, एक सेकंड में वापस लौट रही हूँ। ये तस्वीरें लगातार हम दिखा रहे हैं Bharat Express पर।
ये देखिए पीछे वही मलबा है।
ये एक्सक्लूसिव विजुअल्स हैं, पूरा फर्नीचर बाहर निकाला गया है, छह सात सिलेंडर आप देख रहे थे। और देखिए वो जो आप मलबा देख रहे हैं, दरअसल Khalid Zafar के उस आवास को ढाया गया है जहां पर माफिया अतीक अहमद रहा करता था। इस पर बाबा का बुलडोजर चला, ये बड़ा एक्शन हुआ है। पहले ही बार बार सरकार की तरफ से चेताया भी जाता रहा है कि माफियाओं को, बदमाशों को, गुंडों को हम बख्शेंगे नहीं। और इसी कड़ी में ये बड़ी कार्रवाई आप देख रहे हैं Bharat Express के जरिए। Prayagraj से लाइव तस्वीरें मेरे सहयोगी अभिषेक आप तक पहुंचा रहे हैं। ये तस्वीरें, ये घर का सारा सामान बाहर निकाला गया, बहुत से दस्तावेज भी हैं जो अधिकारियों के हाथ में लगे हैं और साथ ही जो हथियारों का जखीरा बरामद हुआ है, जो आप देख रहे थे कपड़े से ढका हुआ था, गाड़ी में रखा हुआ था अधिकारियों की तरफ से, उन हथियारों को लेकर कई बड़े सवाल हैं जो अतीक अहमद से भी पूछे जाएंगे और Khalid Zafar से भी पूछे जाएंगे, क्योंकि Khalid Zafar बहुत करीबी माफिया अतीक अहमद का। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।